नमस्ते फ्रेंड्स, मेरे टेरिस गार्डन में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ मैं खूबसूरत फूलों के संग, जो बहुत ही सुंदर लग रहे हैं और अपने गार्डन में ये इसकी सुंदरता देखने को बनता है। तो इसके फ्लावर एक बार खिलते हैं तो काफ़ी दिन तक गार्डन में बना रहता है। तो आज के वीडियो में शेयर कर रही हूँ मैं कि टमाटर में ऐसा कौन सा फर्टिलाइज़र दे जो हमारे टमाटर में बहुत अच्छे से हार्वेस्टिंग ले सकते हैं और उसमें भर भर के टमाटर लग जाए। तो कई बार हम टमाटर के पौधे बहुत अच्छे से लगाते हैं, लेकिन उसके फ्लावर्स झड़ जाते हैं और फल नहीं लगते हैं। तो इसका कई कारण हो सकता है। हमारे पौधों में कई सारे पोषक तत्व की कमी होने की वजह से हमारे पौधों में फ्लावर्स आते हैं पर फल नहीं लग पाते हैं और उसमें कोई पेट्स का भी अटैक हो जाता है। तो जब भी ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स हम लगाते हैं तो किचन से ढेर सारे फर्टिलाइज़र हम बना सकते हैं, जिसमें कई बार तो लिक्विड फर्टिलाइज़र भी दे सकते हैं, जिसमें कि बनाना पील, ऑनियन पील के फर्टिलाइज़र लिक्विड बनाकर। पर हर बार लिक्विड फर्टिलाइज़र नहीं बना सकते हैं, क्योंकि बहुत दिन तक रहने से हमारे फर्टिलाइज़र में बदबू भी आ जाती है। तो इसको सॉलिड फर्टिलाइज़र बना के भी हम पौधे में देते हैं तो हमारे पौधों में पोषक तत्व पूरा रहता है और टमाटर हो चाहे कोई भी वेजिटेबल्स के पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छा रहता है। तो टमाटर के पौधे में ज़्यादातर कैल्शियम की भी कमी हो जाने की वजह से इसके फ्लावर झड़ जाते हैं। तो हम ऐसा फर्टिलाइज़र देंगे जो कि हमारे किचन से ही निकलते हैं और इसको एक बार बना लेते हैं तो काफ़ी दिन तक इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देख रहे हैं कई सारे छिलके को मैंने सुखा के रखे हैं, जिसमें कि संतरे के छिलके हैं, केले और प्याज के छिलके और अंडे के छिलके हैं, जिसमें कि कैल्शियम की मात्रा बहुत अच्छा होता है और केले के छिलके में पोटेशियम की मात्रा भी बहुत अच्छा होता है और प्याज के छिलके, संतरे के छिलके में आयरन, कॉपर, जिंक, एनपीके सभी की मात्रा बहुत अच्छी होती है। तो इन सब छिलकों को सुखा कर इस तरह पाउडर फॉर्म में बना बना लेंगे, जो कि हम काफ़ी दिन तक इसको डब्बे में भर के रखेंगे तो दो तीन महीने इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस सब छिलके को सुखा के पाउडर बना के भी रख सकते हैं। वैसे इसका लिक्विड फर्टिलाइज़र भी बनता है, पर लिक्विड फर्टिलाइज़र एक दो दिन में दे के इसको ख़त्म कर देना चाहिए, ज़्यादा दिन तक नहीं रख सकते हैं। पर सुखा के जो इसको पाउडर बनाते हैं तो इसको तीन चार महीने आराम से यूज कर सकते हैं, जब भी हर पंद्रह दिन में मतलब दे सकते हैं। तो इसको जब भी कोई भी फर्टिलाइज़र कोई भी पौधा में देते हैं तो मिट्टी सूखी रहनी चाहिए, मिट्टी में नमी हो, पूरा गीली मिट्टी में अगर फर्टिलाइज़र देते हैं तो हमारे पौधे में फंगस का अटैक हो जाता है। तो देख रहे हैं मिट्टी में बस मॉइस्चर बना हुआ है, तो अच्छी तरह से गुड़ाई कर लेंगे और इसमें हल्दी पाउडर या थोड़ी सी राख मिला लेंगे। तो हमने यहाँ पर राख मिला लिए हैं और जो छिलके को पीसे हैं तो सबको पाउडर बना के एक मुट्ठी करके दे देंगे चारों तरफ से। तो जितना बड़ा आपका गमला हो उसी हिसाब से दे, गमला का साइज अगर छोटा है तो कम ही दे और बड़ा गमला हो तो इसको एक दो मुट्ठी दे सकते हैं। तो इसको कोई वेजिटेबल्स के पौधे में भी दे सकते हैं वैसे, तब इसको दे के अच्छे तरह से मिट्टी को कवर कर देंगे, ऊपर नहीं रहने देंगे, नहीं तो हमारे जो इसमें पोषक तत्व है वो ख़राब हो जाएँगे और इसको पानी अच्छे से दे देंगे। और पानी का भी ध्यान रखें, ओवर वाटरिंग कभी भी कोई पौधा में नहीं करना चाहिए। जैसे कि बहुत सर्दी है तो रोज़ रोज़ पानी देने के बजाय आप मिट्टी चेक करके पानी दें, ज़रूरत के हिसाब से ही पानी देना अच्छा रहता है। और ऊपर से मैंने देख रहा है पौधे के ऊपर थोड़े से राख छिड़क दिए है ताकि इसमें कोई पेट्स का अटैक नहीं हो। तो इस तरह अगर पौधे को केयर करते हैं टाइम टू टाइम, हर पंद्रह दिन में इसको फर्टिलाइज़र देते हैं, नहीं तो मंथ में एक बार भी दे सकते हैं सॉलिड फर्टिलाइज़र और पंद्रह दिन में लिक्विड फर्टिलाइज़र, तो हमारे टमाटर के पौधों में बहुत अच्छे से हार्वेस्टिंग ले सकते हैं और हमारे फ्लावर्स भी नहीं झड़ेंगे और पौधे भी स्वस्थ रहेंगे।
तो वीडियो अगर काम का हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ। Bye bye friends, happy gardening.